सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफेश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चिलिश शुरू करते हैं दिस वीडियो इस ब्रॉट तो यू बाई फोन रेस्क्यू चेक डिस्क्रिप्शन फोर मोर इंफर्मेशन तो यहाँ पर आपके बढ़ने से पहले चाहिए आपके एक हेल्प कि आप यहार निचे कमेंट करके बताओ कि जो दूसरा अपना चैनल है वहाँ पर हर संडे सुभ है कि आपको मिल जाए हमाँ पर बहुती कमाल कॉंटेंट लेकिन ऐसे में जो आप चाहते हैं वहाँ बताए कि निचे मुझे आप्शन्स में और फिर उसके बाद में चूर्स करेंगे और वीडियो बनाएंगे बहुती धमाल कमाल एक दो माला माल वाली उमीद है कि आपको दिवार के हार पर देखने की बाद चल रही है किसी एकसरे विजन की तरह है और यहाँ पर काम में आएंगे हमारे ड्रोन की ड्रोन एक दिवार के उस पार है यूजर इस तरफ कड़ा है उसने पहना हुआ है या Microsoft वाला HoloLens सिस्टम ड्रोन को वो कंट्रोल कर पा रहा है जहा हां मैं तो दिवार के उस पार देख रहा हूं मैं तो दिवार को तोड़ के निकल गया उस पार उसके बाद में एक दिवार दो दिवार दस दिवार आप मतलब ऐसी तोड़ते जाओ देखते जाओ यह तो काफी कमाल सिस्टम है काम में आ सकता है search and rescue operations वगरे में जहां पर आ और को मालूम है कि कौन कहां पर है वगरे वगरे लेकिन सिस्टम भी काफी interesting है तो दुस्तों अगला अपडेट निकलता है वो है सैमसंग के लिए और सैमसंग को भी असू कर दिया है कमपनी ने बोला है कि हमारे पेटेंट्स होगी है सैमसंग ने इंफरेंज और यहां पर लगाया है तो उस्तों लॉसूट थ्री बिलियन डॉलर्स का और यह इसलिए है कि सैमसंग जो बायमेट्रिक्स की मदद से नॉक्स होगरे में इस्तेमाल करता है सिक्यूर फोल्डर्स होगरे होते हैं जाब यह अपने डिटा को स्टोर कर सकते हैं 2016 के बाद में जितने भी सै निकलता है और सैमसंग के बास में देने को क्या होता है जवाब कोट के सामने दूसरो अगला अपडे निकलता है वो है चायना की एक नई सडख को लेगे और यह है स्मार्ट रोड जो एलेक्ट्रिक वीकल्स को सडख पे चलते चलते कर देगे चार्ज और यहां पे दुए तो काफी कमाल हो जाएगा अब को गारी को शायद कभी चार्ज़ ना करना पड़े मतलब आप चलते रहो आपकी बैटरी जो वैसी चार्ज होती रहेगी और काफी कमाल कंसेप्ट है ऐसे जुरूर को लाइफ है इतने अभी तो फोन लांच नहीं किया अभी इतने वह लांच करेंगे इतने करेंगे मतलब कॉन सा छोड़े तो पता नहीं यहां पर एक फोन आसकता है जहां पर चैंज का डिस्प्ले होगा dual cameras है कुछ और options होंगे snapdragon 845 वगर है तो देखते हैं कि यह कब आता है V35 thing उसके अलाबा G7 thing कब आता है और LG कुछ आके अगर धूम मचा है तो बढ़िया यार अच्छे कीमत पर अच्छा phone मिल जा है वरना बातों में क्या रखा है दोसर अगले अपडेट निकल गयाता है वो है Motorola के Moto G6 Play को लेके यह भी उस्ताद होई है जो मतलब लीक पे लीक पे लीक पे लीक पे लीक और यहां पर यह भी लीक हो गई है लाइव फोटोज देखते हो फोटो कैसा है सामने से और पीछी से और यहां पर हो सकता है कि प्लाइन कर रहा है गोप्रो ने पहले बोले जन्वरी में की वह हम बिखने को त्यार है अगर किसी में है दम तो आके हमको खरीद ले क्योंकि दोस्तों गोप्रो जो है वो इतने प्रॉफिट अभी तक अर्ण नहीं कर पा रहा है कुछ को चीज़ें जो और वो प्रो अब इसके लिए हिरो 5 सेफिशेंट है मैंने उसके पूरा एक complete kit type का order किया है और उससे में कुछ एक interesting video shoot करने वाला हूँ एक journey दोस्तों होगी मेरे घर से लेके और कहीं तक अभी आप सोचो कि वो जो destination है वो क्या है और वो journey बहुत जल्दी आने वाली है बहुत कमाल आने वाली है मज़ेदार मतलब मुझे ये मौका मिला है मज़ा आ जाएगा गैस करते रहो बाद भी रीचे बताना कि वो journey कौन सी होगी और कहां पे होगी अबडे निकल गयाता है वो है अब हेलो network ये है औरकुट के founder Mr. Orkut की तरफ से और ये दोस्तों अभी इंडिया पे पहले टेस्टिंग भी जलना था बीटा में अभी हो गया है stable launch जहां पे आप अपने जैसे interest रखना है लोगों के साथ में connect कर सकते हैं बिसे के लिए नए टाइप को social networking ये system है आप अगर इस पर काम में लेते हैं उसके बार भी आप दिसने के वह ये आप जैसे interest कौन रखते हैं उन लोगों से आप बात कीजिए दोस्ती कीजिए तो ये आता है Orkut के founder की तरफ से एक नया नाम निकल के hello network लेकिन क्या ख़र है अभी तो हमको facebook ने और whatsapp ने पूरा घुमा रखा है साथ में instagram भी आता है और उसके लागों तो तरह तरह की बहुत सारी और apps भी आ जाती है क्या आप इसको यूज़ करना पसंद करों कि बज़ोताना जरूर नीचे comments में दूसर अगला पड़ी निकलता है वो है यार यहाँ पे canon के एक नए camera को लगी चुकी है Canon EOS M50 इंडिया मा दूसर लॉंच के जा चुका है जो इसकी price निकल के आती है सामने वो है 61,995 रूपीज ये एक APS-C size sensor वाला mirrorless camera है आपको साथ में मिलता है basic kit lens और यहाँ पे आप 4K videos को भी record कर सकते है 120fps में आप HD videos को record कर सकते है तो 4K videos record करने के लिए Canon की तरफ से सबसे सस्ता उस्तों camera आता है 62,000 रूपीज का आप इसको ले सकते हैं ट्राइ कर सकते हैं और ऐसे में मैं भी planning कर रहा हूँ अपने camera ने अपग्रेड करने के ATD से 2-3 models मेरे दिमाग में है अगर अपग्रेड होता है जल्दी ही तो आपके लिए उनकी videos भी आई जाएगी और वो अपग्रेड most probably Canon में ही होगा तो अगले update निकल के आता है वो है यहाँ पर Xiaomi के BlackShare Gaming Smartphone को लेके यहाँ पर Snapdragon 845 है 8GB तक की RAM है 5.99 निजिस का Full HD Plus स्क्रीन है 4000 mAh की बैटरी है और यहाँ पर साथ में accessory भी है जो दोस्तों एक तरी से game controller है वो भी काफी सस्ती है इस phone की जो price है और वो भी मतलब सही निकल के आती है जहाँ पर जो base price है करीब करीब 35-36,000 रुपे के असपास तो मतलब 31,000 में अगर Snapdragon 845 मिल जाए तो मतलब क्या कमाल हो जाए और देखते हैं कि यह इंडिया में launch होता है या नहीं specification तो कमाल लग रही है पीछे की तरह को मिलते है dual cameras जहाँ पर जो aperture है वो है F1.75 का जो front camera है वो है यहाँ पे 20 megapixel का rear तो 12 और 20 के तो मतलब सही है अगर काम अच्छे से हो जाए इस phone का लेकिन looks में बता नहीं क्यों मुझे इतना मजा नहीं आया दिखते हैं कि इंडिया में आता है या नहीं दोस्तों अगले update निकल काता है वो है Apple के HomePod को लेके और यहाँ पे Apple जो है वो इस साल के एंट तक प्लान करता है अपना एक सस्ते वाला HomePod लाँच करने का because HomePod इतना चीज़े बिक नहीं रहा है लोग इतना चीज़े खरीद नहीं रहें काफी expensive भी है आपल जोचता है कि हमें एक सस्ते वाला HomePod लाँच करने साइज में छोटा होगा जिसको शायद masses purchase करें उसके बाद में use भी करें तो देखते हैं कि Apple ये काम करता है नहीं क्योंकि Apple में सस्ते का मतलब तो कुछ होता है नहीं आपल का होगा तो मतलब premium होगा लेकिन क्या खरें लोगों को सब चीज़े पसंद रूना आती है हमेशा तो सब्सक्राइब अपडेट निकलता है हमें वह है कॉइन secure को लेके और यहाँ पे 438 bitcoin जो है हो चुरा लिये गए है जो value निकल काती है वो है 19 करोड रुपे और यहाँ पे आरोप लग रहे हैं कि भया यह किसी अंदर वाले का ही काम है और यह दोस्तों इंडिया बिसके लिए एक wallet और exchange है crypto currency के लिए और कुछ 20 क्रोड रुपे के असपास यह 19-20 क्रोड रुपे के बिटकोइन है वो किसी अंदरूनी इंसान नहीं चुरा लिए कुछ हिरा फेरी करके और ऐसे में bitcoin का तो मतलब अभी जो कोई नाम ले नहीं रहे आप जानते कि क्या rates चल रहे है bitcoin की मतलब पूरा धुआँ-धुआँ हो गया है क्या जाते हो कि वीडियो बनाओ bitcoin को लेके completely clear तरीके से कि अंडिया में currently क्या scene है क्या legal है क्या illegal है उम्मीद है कि शायद आपको वो वीडियो भी पसंद आएगी दोस्तों अगले update निकल के आता है वो है इंडिया में drones को लेके और ये एक हुया सही चीज़ है बिलकुल अभी government जो है वो तेरा लोगों की task force को announce कर चुकी है और ऐसे में अभी actions लिए जा रहे हैं कि exactly किस तरीके से drones को इंडिया में लेके आए जाए कहां कहां पर क्या क्या drones जो है वो legal रहेंगे कहीं पर नहीं रहेंगे industry में use कैसे हो सकता है research में use कैसे हो सकता है सरकार कैसे use करेगी individuals है वो fun के लिए recreation के लिए कैसे use करेगे तो ये एक सही बात है जहां पर दोस्तों कुछ laws निकल के आएंगे बहुत जल्दी और उसके बाद में हम official तरीके से इंडिया में drones कोड़ा पाएंगे पूरे हक के साथ में दोस्तों अगला update निकल कहाता है final वो है Google की तरफ से यहां पर ये एक ऐसा AI system developed किया है Google ने जो भीड में किसी एक individual की आवाज को सबसे अलग कर सकता है पहचान सकता है, सुन सकता है, समद सकता है तो यार ये एक सही बात है कि मतलब अभी बहुत सो लोग बात कर रहे हैं लेकिन अगर system को सिर्फ आप ही के आवाज को सुनना है तो वो बड़े आराम से आपके आवाज को filter कर पाएगा फिर उसमें चाहे hearing aids हों चाहे और कहीं कई पी चीज़ें हों कुछ हम इसको बहुत अच्छे से implement करके यूज कर पाएंगे AI जो है ना वो मतलब आपने निशान लगा दिया कि भगया ये लाल टूपी वाला इंसान तो उसी को बाद में सुनती रहेगी और बाद में उसी की जो आवाज है वो एंप्लिफाई करके हमको देते देएगी बाकी शोर से अरग तो ये एक काफी कमाल बात है उसमें जो उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आए होगा फिलाल इस वीडियो पे इतना ही देखने लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप उसमें सुझाव हो तो आप देखने करा मत भूलिए कि अगर आपने तो लाइक पर देखने शेयर नहीं किया तो लाइक पर देखने शेयर भी करते जिए चैल्वाद सब्स्राइक बना लोग लिए मत भूलना क्योंकि मैं अपले रुजाना ऐसी वीडियोज लेकि आता रहता हूं फिलाल के लेत नहीं दोस्तों जेहंद वन्दे मात रहां